दोस्तों IPL 2023 में आज के दिन दो सुपरहिट मुकाबला खेला गया था और इन दोनों मैचों के खत्म होने के बाद आईपीएल के पॉइंट टेबल में जबरदस्त बदलाव देखने को मिला। तो आज के इस वीडियो में हम आपको IPL 2023 का नया पॉइंट टेबल बताएंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि यहाँ पर से किस टीम को प्लेऑफ में जाने के लिए कम से कम कितना मैच जीतना पड़ेगा, पर्पल कैप ऑरेंज कैप किसके पास है। और इस वीडियो में आईपीएल से रिलेटेड एक सवाल पूछेंगे जिसका आप सही जवाब देते हैं तो अगली वीडियो में आपका नाम लिया जाएगा। तो ये वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप आईपीएल का पॉइंट टेबल मैच खत्म होने के बाद सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर फॉलो करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम वीडियो में आगे बढ़ते और IPL 2023 का नया पॉइंट टेबल बता देते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि आईपीएल में आज के दिन टोटल दो मैच खेला गया था, जहां पर पहले मैच में आरसीबी की टीम ने दिल्ली कैपिटल्स को हरा दिया, वहीं दूसरा मैच लखनऊ पंजाब के बीच खत्म हो चुका है। और इन दोनों मैचों के खत्म होने के बाद आईपीएल के पॉइंट टेबल का समीकरण पूरी तरीके से बदल चुका है। तो पॉइंट टेबल में दसवें स्थान पर है। आज के मैच की हारने वाली और डेविड वार्नर की कप्तानी वाली यानी कि दिल्ली कैपिटल्स की टीम, और दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल पांच मैच खेले और पांचों मैचों में दिल्ली कैपिटल्स की टीम हार गई। तो इस वजह से टोटल पांच में से पांच मैच हार करके जीरो अंकों के साथ दिल्ली कैपिटल्स पॉइंट टेबल में सबसे नीचे है और दिल्ली की टीम का नेट रन रेट माइनस एक दशमलव चार आठ आठ है। और यहां पर से दिल्ली की टीम को प्ले ऑफ में जाने के लिए बचे हुए नौ में से कम से कम आठ मैच जीतना पड़ेगा, जो कि काफी मुश्किल टास्क है। तो आपके हिसाब से दिल्ली की टीम प्लेऑफ में जा पाएगी या फिर नहीं, कमेंट में जरूर बताएं। इसके बाद पॉइंट टेबल में नौवें स्थान पर है पांच बार की चैंपियन और रोहित शर्मा की कप्तानी वाली यानी कि मुंबई इंडियंस की टीम, और मुंबई की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल तीन मैच खेले, जहां पर एक मैच में मुंबई की टीम को जीत मिली और दो मैचों में मुंबई इंडियंस की टीम हार गई। तो इस वजह से टोटल तीन में से एक मैच जीत करके दो अंकों के साथ मुंबई इंडियंस पॉइंट टेबल में नौवें स्थान पर है और मुंबई की टीम का नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव आठ सात नौ है। और यहां पर से मुंबई की टीम को प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए ग्यारह में से कम से कम सात मैच जीतना पड़ेगा। इसके बाद पॉइंट टेबल में आठवें स्थान पर है सनराइजर्स हैदराबाद की टीम और सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल चार मैच खेले, जहां पर दो मैचों में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम को जीत मिली, लेकिन दो मैच में हैदराबाद की टीम को हार का सामना भी करना पड़ा। तो इस वजह से सनराइजर्स हैदराबाद की टीम टोटल चार में से दो मैच जीत करके चार अंकों के साथ पॉइंट टेबल में आठवें स्थान पर है और सनराइजर्स हैदराबाद का net run rate minus zero दशमलव आठ दो दो है, जो कि काफी खराब नेट रन रेट है। और हैदराबाद को यहां पर से प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए दस में से कम से कम छह मैच जीतना पड़ेगा। इसके बाद पॉइंट टेबल में सातवें स्थान पर है आईपीएल इतिहास की सबसे मोस्ट पॉपुलर टीम और फाफ डु प्लेसिस की कप्तानी वाली यानी कि आज के मैच की विनर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम और आरसीबी की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल चार मैच खेले, जहां पर दो मैचों में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम को जीत मिली और दो मैच में आरसीबी टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल चार में से दो मैच जीत करके चार अंकों के साथ रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम पॉइंट टेबल में सातवें स्थान पर है और आरसीबी टीम का नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव तीन एक छह है। और आज वाले मैच में आरसीबी टीम ने एक सौ चौहत्तर रन डिफेंड करके बड़ा कारनामा किया और यहां पर से आरसीबी को प्ले ऑफ में जाने के लिए बचे हुए दस में से कम से कम छह मैच जीतना पड़ेगा। इसके बाद पॉइंट टेबल में छठवें स्थान पर है चार बार की चैंपियन और महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी वाली यानी कि चेन्नई सुपर किंग्स की टीम और चेन्नई की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल चार मैच खेले, जहां पर दो मैचों में चेन्नई सुपर किंग्स की टीम को जीत मिली और दो मैच में चेन्नई की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल चार में से दो मैच जीत करके चार अंकों के साथ Chennai Super Kings point table में छठवें स्थान पर है और चेन्नई की टीम का net run rate plus zero दशमलव दो दो पांच है, जो कि काफी बढ़िया नेट रन रेट है। तो आपके हिसाब से चेन्नई प्लेऑफ में जाएगी या नहीं, कमेंट में जरूर बताएं। और यहां पर से चेन्नई को प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए दस में से कम से कम छह मैच जीतना पड़ेगा। इसके बाद पॉइंट टेबल में पांचवें स्थान पर है दो बार की चैंपियन और नीतीश राणा की कप्तानी वाली यानी कि कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम और कोलकाता की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल चार मैच खेले, जहां पर दो मैचों में कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम को जीत मिली और दो मैच में कोलकाता की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल चार में से दो मैच जीत करके चार अंकों के साथ केकेआर पॉइंट टेबल में पांचवें स्थान पर है और कोलकाता का net run rate plus zero दशमलव सात एक एक है और यहां पर से कोलकाता को प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए दस में से छह मैच जीतना पड़ेगा। इसके बाद पॉइंट टेबल में चौथे स्थान पर है आज के मैच की विनर यानी कि पंजाब किंग्स की टीम और पंजाब किंग्स की टीम ने आज खेले गए रोमांचक मैच में गजब का प्रदर्शन किया और लखनऊ को उसी के घर में हरा दिया।
तो अभी पंजाब किंग्स की टीम इस आईपीएल में टोटल पांच मैच खेल चुकी है, जिसमें से तीन मैचों में पंजाब की टीम को जीत मिली और दो मैच में पंजाब किंग्स को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल पांच में से तीन मैच जीत करके छह अंकों के साथ पंजाब पॉइंट टेबल में चौथे स्थान पर है। हालांकि पंजाब का नेट रन रेट माइनस में है, लेकिन फिर भी पंजाब सही सिचुएशन पर है और पंजाब को प्लेऑफ में जाने के लिए बचे हुए नौ में से कम से कम पांच मैच जीतना पड़ेगा। इसके बाद पॉइंट टेबल में तीसरे स्थान पर है डिफेंडिंग चैंपियन और हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली यानी कि गुजरात टाइटंस की टीम। और गुजरात की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल चार मैच खेले, जहां पर तीन मैच में गुजरात टाइटंस की टीम को जीत मिली और सिर्फ एक मैच में गुजरात टाइटंस को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल चार में से तीन मैच जीत करके छह अंकों के साथ गुजरात टाइटंस पॉइंट टेबल में तीसरे पायदान पर है और गुजरात टाइटंस का नेट रन रेट प्लस जीरो दशमलव तीन चार एक है, जो कि काफी बढ़िया नेट रन रेट है। इसके बाद पॉइंट टेबल में दूसरे स्थान के बारे में बात करें तो पॉइंट टेबल में दूसरे स्थान पर है आज के मैच की हारने वाली टीम यानी कि केएल राहुल की कप्तानी वाली लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम। और लखनऊ की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल पांच मैच खेले, जहां पर तीन मैच में लखनऊ सुपर जायंट की टीम को जीत मिली और सिर्फ दो मैचों में लखनऊ सुपर जायंट को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल पांच में से तीन मैच जीत करके छह अंकों के साथ लखनऊ पॉइंट टेबल में दूसरे स्थान पर है और यहां पर से लखनऊ की टीम को प्ले ऑफ में जाने के लिए बचे हुए नौ में से कम से कम पांच मैच जीतना पड़ेगा। और आज वाले मैच में लखनऊ की टीम हार गई थी पंजाब के हाथों। वहीं पॉइंट टेबल टॉपर के बारे में बात करें तो यहां पर है आईपीएल इतिहास की पहली चैंपियन और संजू सैमसन की कप्तानी वाली यानी कि राजस्थान रॉयल्स की टीम। और राजस्थान की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल चार मैच खेले, जहां पर तीन मैच में राजस्थान की टीम को जीत मिली और सिर्फ एक मैच में राजस्थान रॉयल्स को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल चार में से तीन मैच जीत करके छह अंकों के साथ राजस्थान रॉयल्स पॉइंट टेबल में टॉप पर है और राजस्थान का नेट रन रेट प्लस एक दशमलव पांच आठ आठ है। तो राजस्थान काफी सही सिचुएशन में है। आपके हिसाब से कौन सी चार टीमें प्लेऑफ में जाएगी कमेंट में जरूर बताएं। तो अब बात करते हैं पर्पल कैप ऑरेंज कैप के बारे में, लेकिन उससे पहले आज का सवाल ये है कि आईपीएल 2016 में सबसे अधिक छक्का किस बल्लेबाज ने लगाया था, उस बल्लेबाज का नाम आपको कमेंट में देना है और इस वीडियो को अंत तक देखना है। आपका सवाल का जवाब सही होता है तो अगली वीडियो में आपका नाम लिया जाएगा। तो अब बात करते हैं purple cap, orange cap, boundary king और सिक्सर किंग के बारे में। तो ऑरेंज कैप में टॉप पर है शिखर धवन, जो कि चार मैचों में दो रन बना चुके हैं। दूसरे स्थान पर है डेविड वार्नर, जो कि पांच मैचों में 228 रन बना चुके हैं। वहीं तीसरे स्थान पर है विराट कोहली, जो कि चार मैच में 214 रन बना चुके हैं। वहीं पर्पल कैप युजवेंद्र चहल के पास है, जो कि चार मैच में 10 विकेट ले चुके हैं। दूसरे स्थान पर है मार्क वुड, जो कि चार मैच में 9 विकेट ले चुके हैं। और तीसरे स्थान पर है राशिद खान, वो भी चार मैच में 9 विकेट ले चुके हैं। और इसके बाद बाउंड्री किंग है शिखर धवन, जो कि चार मैचों में सबसे अधिक उनतीस चौका मार चुके हैं। और सिक्सर किंग है निकोलस पूरन, जो कि पांच मैचों में चौदह से ज्यादा छक्का मार चुके हैं। तो ये था आईपीएल का नया point table. Purple cap orange cap से जुड़ी सभी जानकारी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।